नमस्कार दोस्तों, अभी अभी बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। जी आपको बता दें, किसान आंदोलन के बीच Congress की अंतरिम अध्यक्ष Sonia Gandhi ने बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है। Sonia Gandhi के इस ऐलान से राजनीतिक गलियारों में हलचल तेज हो गई है। जी हाँ दोस्तों, Sonia Gandhi ने क्या ऐलान किया है आपको विस्तार से बताएंगे। वहीं इसी के साथ ही आपको बता दें, किसान नेताओं ने आंदोलन को लेकर बड़ा अंदेशा जताया है। अंदेशा जताते हुए कहा कि पंद्रह जनवरी को होने वाली बैठक से पहले मोदी सरकार इस तरह का कर सकती है बड़ा उलटफेर। जी हाँ दोस्तों, दोनों खबरों के बारे में आपको डिटेल से जानकारी देंगे, लेकिन इससे पहले अगर आप भी किसानों के साथ डट कर खड़े हैं, अगर आपको भी लगता है कि क्या मोदी सरकार द्वारा लागू तीनों संशोधित कृषि कानून को सरकार को वापस ले लेना चाहिए, जैसा कि लगातार किसान डेढ़ महीने से दिल्ली के बॉर्डरों पर आंदोलन कर इस बात की मांग कर रहे हैं, या फिर नहीं, कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं और साथ ही इस वीडियो पर अपना एक लाइक जरूर दें, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमारे मेहनत का असली फल है। और साथ ही इस वीडियो को शेयर भी करें। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, किसान आंदोलन को लगभग डेढ़ महीने से ज्यादा हो चुके हैं। दिल्ली के बॉर्डर पर बैठे हुए किसान लगातार मांग कर रहे हैं कि तीनों कृषि कानून को मोदी सरकार रद्द करे, लेकिन इसी किसान आंदोलन के बीच अब Congress की अध्यक्ष Sonia Gandhi ने बड़ा ऐलान किया है, जिससे एक बार फिर राजनीतिक माहौल गर्मा गया है। जी आपको बता दें, आज Congress के अंतरिम अध्यक्ष Sonia Gandhi और पार्टी के दिग्गज नेताओं के साथ Sonia Gandhi की बैठक हुई है। Congress की इस बैठक में Sonia Gandhi ने बड़ा फैसला किया है। जी आपको बता दें, Sonia Gandhi के इस बैठक में Congress के दिग्गज नेताओं सहित प्रवक्ता रणदीप सिंह सुरजेवाला भी मौजूद थे। इस बैठक में कहा गया है कि मोदी सरकार षड्यंत्रकारी तरीके से न्याय मांग रहे देश के अन्नदाता को थकाने और झुकाने की साजिश पर काम कर रही है। काले कानून खत्म करने की बजाय 40 दिनों से मीटिंग मीटिंग खेल रही है और किसानों को तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख दे रही है। Congress का कहना है कि तिहत्तर साल के देश के इतिहास में ऐसी निर्दयी, जुल्मी और निष्ठुर सरकार शायद कभी नहीं बनी, जिसने ईस्ट इंडिया कंपनी और देश की एक अंग्रेज सरकार को भी पीछे छोड़ दिया है। जी आपको बता दें, इस बैठक में मोदी सरकार पर जमकर हमला बोला गया है। Congress का कहना है कि 40 दिन से भी अधिक हो गए लाखों अन्नदाता किसान दिल्ली की सीमाओं पर काले कानून खत्म करने की गुहार लगा रहे हैं। हाड़ कपकपाती सर्दी, बारिश और ओले के बीच 60 से अधिक अन्नदाताओं ने दम तोड़ दिया है। देश का दुर्भाग्य है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मुंह से आज तक देश पर कुर्बान होने वाले 60 किसानों के लिए सांत्वना का एक शब्द भी नहीं निकला। Congress का कहना है कि साफ है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार 60 किसानों की कुर्बानी के लिए, मौत के लिए सीधे सीधे जिम्मेदार है। इसी में Sonia Gandhi ने, यानी बैठक में Sonia Gandhi ने किसानों के समर्थन में बड़ा ऐलान किया है। Congress का कहना है कि ये लड़ाई किसानों की आजीविका और मोदी सरकार की अवसरवादिता के बीच की है। ये लड़ाई किसानों की खुददारी और मोदी सरकार की खुदगर्जी के बीच है। उनका कहना है कि यह लड़ाई किसानों की बेबसी और मोदी सरकार की बर्बरता के बीच है। किसानों की यह लड़ाई सत्ता के सिंहासन पर मदमस्त सरकार और न्याय मांगते सड़कों पर बैठे हुए देश के किसानों के बीच है और ये लड़ाई दिया और तूफान के बीच है। Congress का कहना है कि किसान देश की उम्मीदों का दीप है और सरकार मुट्ठी भर पूंजीपतियों के हित साधने के लिए मुट्ठी भर पूंजीपतियों की ड्योढ़ी पर बिकी हुई सरकार इस देश का सब कुछ तबाह कर देने वाला तूफान है। सबसे बड़ी बात Congress ने जो बोली है, Congress ने बोला कि कमाल है ये भी कि तिहत्तर साल में पहली बार देश में ऐसी सरकार है जो अपनी जिम्मेदारी से पीछा छुड़ाकर किसानों से कहती है कि तुम सुप्रीम कोर्ट चले जाओ। Congress का कहना है कि सरकार को जनता ने चुना है, ना कि सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को चुना है। सरकार को किसानों ने चुना है, नहीं सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को चुना है। फिर उसी जनता और अन्नदाता को सरकार कहीं और क्यों भेजना चाहती है? क्या मोदी जी जवाब देंगे? साथ ही Congress का कहना है कि ये तीनों विवादास्पद काले कृषि कानून सुप्रीम कोर्ट ने नहीं बनाए हैं। आरोप लगाते हुए Congress ने कहा है कि जबरन प्रजातंत्र का अपहरण कर देश की संसद में मोदी सरकार ने बनाए हैं। किस तरह बनाए, क्यों बनाए, किसके लिए बनाए, पूरे देश ने देखा और पूरा देश जानता है कि फिर सरकार अपनी जिम्मेदारी से पल्ला क्यों झाड़ रही है। उनका कहना है कि नीतिगत फैसले लेने के लिए मोदी सरकार जवाबदेह है, न कि नीतिगत फैसला लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट जवाबदेह है। Congress का कहना है कि भारतीय संविधान ने ये जिम्मेदारी कोर्ट को नहीं दी है, ये कानून बनाने की जिम्मेदारी और खत्म करने की जिम्मेदारी देश की संसद को दी है। और मोदी जी अगर आप कानून बनाने और खत्म करने में सक्षम नहीं है तो आज भारतीय राष्ट्रीय Congress की ओर से हमारी ये मांग है कि इस्तीफा देकर घर चले जाइए, आपको एक क्षण भी सत्ता में बने रहने का अधिकार नहीं बचा है। वहीं इस बैठक में जो कि Sonia Gandhi के साथ Congress के दिग्गज नेताओं की बैठक हुई है, उसमें Sonia Gandhi ने बड़ा ऐलान करते हुए यह निर्णय लिया है कि किसानों के समर्थन में 15 जनवरी को हर राज्य के हेडक्वार्टर पर Congress पार्टी किसान अधिकार दिवस के रूप में एक जन आंदोलन तैयार करेगी, धरना प्रदर्शन करेगी और रैली करेगी और रैली के बाद राजभवन तक मार्च करेगी। मार्च के बाद राज्य के सभी हेडक्वार्टर में Congress और किसान देश की मोदी सरकार को, यानी मोदी सरकार से न्याय की गुहार लगाएंगे कि तीनों काले कानून मोदी सरकार खत्म करे। साथ ही Congress ने कहा कि केवल एक मांग है, वो मांग है तीनों काले कानून मोदी सरकार वापस ले। साथ ही Congress का कहना है कि समझ में आ गया कि मोदी सरकार देश के अन्नदाता की चेतावनी को समझ ले, क्योंकि अब देश का किसान इस काले कानून को खत्म करवाने के लिए करो या मरो की राह पर चल पड़ा है।
मोदी सरकार षड्यंत्रकारी तरीके से न्याय मांग रहे देश के अन्नदाता को थकाने और झुकाने की साजिश पर काम कर रही है। काले कानून खत्म करने की बजाय 40 दिनों से मीटिंग मीटिंग खेल रही है तथा किसानों को तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख दे रही है। साफ है कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार 60 किसानों की कुर्बानी के लिए, मौत के लिए सीधी सीधी जिम्मेवार है। साथियों, कमाल यह भी है कि 73 साल में पहली बार देश में ऐसी सरकार है जो अपनी जिम्मेदारी से पीछा छुड़ाकर किसानों को कहती है तुम सुप्रीम कोर्ट चले जाओ। ये तीनों विवादास्पद काले कृषि कानून सुप्रीम कोर्ट ने नहीं बनाए, जबरन प्रजातंत्र का अपहरण कर देश की संसद में मोदी सरकार ने बनाए हैं। भारतीय संविधान ने भी ये जिम्मेदारी कोर्ट को नहीं दी, ये कानून बनाने की जिम्मेदारी और खत्म करने की जिम्मेदारी देश की संसद को दी है। और मोदी जी, अगर आप कानून बनाने और खत्म करने में असक्षम हैं तो आज भारतीय राष्ट्रीय Congress की ओर से हम कहते हैं कि इस्तीफा देकर घर चले जाइए, आपको एक क्षण भी सत्ता में बने रहने का अधिकार नहीं बचा। Congress अध्यक्षा श्रीमती Sonia Gandhi जी के नेतृत्व में भारतीय राष्ट्रीय Congress ने इसलिए यह निर्णय किया है कि किसानों के समर्थन में 15 जनवरी को हर प्रांतीय हेडक्वार्टर पर Congress पार्टी किसान अधिकार दिवस के रूप में एक जन आंदोलन तैयार करेगी।
जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, आठवें दौर की बैठक के दौरान किसान नेता तख्ती लेकर बैठे थे जिसमें लिखा था हम मरेंगे या जीतेंगे। अब Congress ने उसी को दोहराते हुए कहा कि मोदी सरकार इस काले कानून को खत्म करे। किसान इस काले कानून को खत्म करवाने के लिए करो और मरो की राह पर चल पड़ा है। वहीं आपको बता दें, किसान नेताओं ने बड़ा अंदेशा जताया है। बोला 15 जनवरी को होने वाली बैठक से पहले सरकार कर सकती है बड़ा उलटफेर।
फेर। जहां आपको बता दें, किसान और सरकारों के बीच अगली बैठक 15 जनवरी को होने वाली है, लेकिन इससे पहले किसान आंदोलन को लेकर बड़ा उलटफेर होने की संभावना जताई जा रही है। किसान नेताओं को यह अंदेशा है कि सरकार इस आंदोलन को तोड़ने के लिए कुछ बड़ा कर सकती है। किसानों का कहना है कि केंद्र सरकार के प्रतिनिधि और चुनिंदा भारतीय जनता पार्टी नेता उन राज्यों के किसान संगठनों को अपने पक्ष में खड़ा कर रहे हैं जहां आंदोलन का असर नहीं है। ऐसे राज्यों को केंद्र सरकार किसान आंदोलन की कमजोरी तो खुद के लिए फायदेमंद मान रही है। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर हरियाणा, पंजाब और पश्चिम यूपी के छोटे किसान संगठनों के साथ दोबारा से बातचीत करने की तैयारी में है। क्रांतिकारी किसान यूनियन के नेता दर्शन पाल भी मानते हैं कि सरकार ने वार्ता के लिए बहुत सोच विचार कर 15 जनवरी की तारीख तय की है। दर्शन पाल के मुताबिक इस सप्ताह आंदोलन को बदनाम करने के लिए सभी हथकंडे अपनाए जा सकते हैं। किसान संगठनों ने सरकार की इस मंशा को भांप कर ही देश के सभी जिलों में आंदोलन की गतिविधियां शुरू करने की बात कही है। ट्रैक्टर परेड पहले दिल्ली के लिए तय हुई थी, मगर अब सभी राज्यों में जिला स्तर पर ट्रैक्टर परेड निकाली जाएगी। वहीं किसान नेता बलदेव सिंह सिरसा के मुताबिक जब ये आंदोलन शुरू हुआ था तो सरकार की ओर से इसे बदनाम करने का हर संभव प्रयास किया गया। सरकार का मकसद था कि आम जनमानस की नजर में यह आंदोलन बदनाम हो जाए। उनके मुताबिक उनका कहना है कि आप देख रहे हैं कि ऐसा नहीं हुआ। दिल्ली में और इसके चारों तरफ के राज्यों में रहने वाले लोगों को दिक्कतें हो रही हैं, लेकिन उन्होंने आंदोलन को लेकर कभी अपना गुस्सा जाहिर नहीं किया, जिससे जैसी मदद हुई उसने दी। उनका कहना है कि लोगों ने इसलिए मदद की क्योंकि आंदोलन के किसी एक कार्यकर्ता ने भी कुछ ऐसा नहीं किया जिससे किसान संगठनों को सिर नीचे झुकाना पड़े। लेकिन उनका कहना है कि अब हम देख रहे हैं कि सरकार दूसरे हथकंडे अपना रही है। बलदेव सिंह सिरसा का आरोप है कि भारतीय जनता पार्टी का प्रजातंत्र आंदोलन को बदनाम करने के लिए हर तरीका अपना रहा है। अब दोबारा से खालिस्तान का मुद्दा उछाल रहे हैं। कई पोस्टर लगा दिए जाते हैं जिन्हें खेती का कुछ नहीं पता था, थोड़ा बहुत जानते हैं, उन्हें किसान बनाकर देश के सामने पेश किया जा रहा है। किसान तो देश के हर राज्य में है। बलदेव सिंह सिरसा के मुताबिक उनका कहना है कि हम अपने आंदोलन को इस सप्ताह देश के सभी जिलों तक ले जाएंगे। केंद्र सरकार इसे हमारी कमजोरी बता रही है कि यह आंदोलन तो पंजाब, उत्तर प्रदेश और हरियाणा के किसानों का है। सरकार को इस भूल का एहसास भी करा दिया जाएगा। वहीं किसान आंदोलन में शामिल योगेंद्र यादव के मुताबिक सरकार तो यह बात हर जगह फैला रही है कि ये तीन राज्यों के किसानों का आंदोलन है। यह बात कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर भी दोहरा चुके हैं कि हमें देश के उन किसानों से बात करने के लिए समय चाहिए जो कृषि बिलों का समर्थन करते हैं, वे इस आंदोलन का हिस्सा भी नहीं है। यादव का कहना है कि किसान संगठन सरकार की इस ओछी चाल को समझते हैं, इसलिए हमने सभी जिलों में आंदोलन शुरू करने की रणनीति बनाई है। जैसे 13 जनवरी को बिलों के प्रति जलाई जाएगी, 18 जनवरी को महिला किसान दिवस मनाएंगे, और उसके बाद 26 जनवरी को किसान ट्रैक्टर परेड निकलेगी। सीधे सीधे किसान नेताओं ने अंदेशा जताया कि 15 जनवरी को बैठक होने से पहले सरकार कुछ बड़ा उलटफेर कर सकती है। सरकार इस आंदोलन को तोड़ने के लिए कुछ बड़ा कर सकती है। आरोप लगाते हुए कहा गया कि केंद्र सरकार के प्रतिनिधि और चुनिंदा भारतीय जनता पार्टी नेता उन राज्यों के किसान संगठनों को अपने पक्ष में भी खड़ा कर रहे हैं, जहां आंदोलन का असर बिल्कुल भी नहीं है।